Warning your phone is in danger, इसी तरह का मैसेज आप लोगों के फ़ोन पर काफ़ी सारे आते होंगे और वो जो नोटिफिकेशन है वो Chrome browser से या फिर गूगल से या फिर दूसरे वेबसाइट से आते होंगे। ऐसे बहुत सारे नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर देखने को मिलता है। जैसे आप अपने मोबाइल की डाटा को ऑन करते हो, काफ़ी सारे अलग अलग वेबसाइट की इस तरह का नोटिफिकेशन आता है। यहाँ पर लिखा भी होता है warning your phone is in danger, या फिर आपके फ़ोन पर वायरस आ गया है तो इसे आप क्लीन करें या फिर आप इसे हटाएं। इसी तरह का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आता होगा Chrome browser से, गूगल से या फिर दूसरे वेबसाइट से। इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है, ये जो नोटिफिकेशन है इसे आपको परमानेंटली कैसे ऑफ करना है, आज की इस बड़ी वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा और इसके सॉल्यूशन बताऊंगा कैसे आपको इसे परमानेंटली ऑफ करना है ये नोटिफिकेशन को, ताकि दोबारा ये नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ना आए। तो वीडियो को पूरे अंत तक देखना, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप लोग चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ये जो नोटिफिकेशन है ये नोटिफिकेशन आते कैसे है। आपने अलग-अलग वेबसाइट पर जाके, आपने कोई दूसरे अननोन वेबसाइट पर जाके आपने विजिट किया होगा और उस वेबसाइट की जो परमिशन होता है वो परमिशन को आपने अलाउ कर दिया होगा, तो इसी वजह से उस वेबसाइट से इसी तरह का आप लोगों को नोटिफिकेशन देखने को मिलता है। तो इस नोटिफिकेशन को आप लोगों को परमानेंटली ऑफ करने के लिए, इसे परमानेंटली हटाने के लिए आपको मैं आप लोगों को दो तरीका बताऊंगा। दो तरीके में से सबसे पहला जो तरीका है वो आप लोगों को करना क्या है, आपको सिंपली जाना है Chrome browser पर, ठीक है। तो आप लोगों को Chrome browser पर सिंपली आ जाना है। Chrome browser पर आने के बाद आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन मिलेगी थ्री डॉट की, आप लोगों को इस थ्री डॉट की ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर सेटिंग्स की ऑप्शन मिलेगी, आप लोगों को इस सेटिंग्स की ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगी नोटिफिकेशन की, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, आपको इस नोटिफिकेशन की ऑप्शन पर जाना है। तो आप Chrome browser की नोटिफिकेशन पर आने के बाद आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन शो होगी, ठीक है। तो सबसे ऊपर जो है वो है जनरल होता है, ठीक है, ब्राउजर, कंप्लीट डाउनलोड, ये जनरल होता है, आपको इसे ऑफ नहीं करना है। आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगी साइट्स के, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिलेगी ऑल साइट्स नोटिफिकेशन। आप लोगों को जितने भी मैसेज जो है आपके Chrome browser से आता है या फिर गूगल से आता है या फिर अननोन वेबसाइट से आता है, तो वो सारी वेबसाइट या फिर वो साइट यहाँ पर आप लोगों को शो हो जाएगी, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर मेरी जो Chrome browser से जो साइट से नोटिफिकेशन आ रहा है वो साइट का नाम है राइट सर्वे, कुछ इस तरह का नेम है, ठीक है। अगर मैं गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो सॉरी। तो यहाँ पर आप लोगों को ये साइट भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, ये साइट को ऑफ कर देना है। तो ये साइट को ऑफ करने के बाद जैसे आप ऊपर जाओगे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो नोटिफिकेशन एक भी यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, ऑटोमेटिकली यहाँ से साइट गायब हो चुका है, मतलब कि नोटिफिकेशन भी गायब हो चुका है। तो यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पर जो भी आपके जो भी साइट से नोटिफिकेशन आ रहा है, जो भी वेबसाइट से नोटिफिकेशन आ रहा है, वो वेबसाइट तो पहले आप लोगों को यहाँ पर शो होगी, जैसे कि G news dot India dot com.
इसी तरह का आप लोगों को साइट यानी कि वेबसाइट शो होगी, तो उसे आप लोगों को क्या करना है, ऑफ कर देना है। अगर आप लोगों को यहाँ पर फेसबुक की तरफ से भी इसी तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, इसी तरह का आप लोगों को नोटिफिकेशन आ रहा है, तो वो भी आप लोगों को यहाँ पर साइट देखने को मिल जाएगी यानी कि वेबसाइट, इसे भी आप ऑफ कर सकते हो। तो जितने भी अननोन वेबसाइट है उसे आप परमानेंटली ऑफ करना चाहते हो तो यहाँ पर आप लोगों को एक एक्स्ट्रा ऑप्शन भी मिल जाता है, ऑल साइट नोटिफिकेशन। आपको इस ऑप्शन को पूरी डिसेबल कर देना है और जितने भी अननोन साइट है यानी कि वेबसाइट है वो सारी डिसेबल हो जाएगी। तो यहाँ पर आप लोगों को कोई भी अगर आपके दूसरे वेबसाइट से नोटिफिकेशन आ रहा है तो सिर्फ आप उसी वेबसाइट को ऑफ करना चाहते हो, उसी वेबसाइट को आप ब्लॉक करना चाहते हो, तो यहाँ पर आके आप सिंपली कोई भी साइट यानी कि वो साइट के पहले तो आपको नेम चेक करना है, उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर आके डिसेबल कर देना है। उसके बाद कोई भी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर नहीं आएगी। तो फिर भी आप लोगों को ये प्रॉब्लम आ रहा है, फिर भी ये यहाँ से रिमूव नहीं हो रहा है, तो दूसरा जो तरीका है आप लोगों को मोबाइल के होम पेज पर आना है। मोबाइल के होम पेज पर आने के बाद जहाँ पर आपको Chrome browser देखने को मिलता है, आपको उस Chrome browser के ऊपर क्लिक कर कर रखना है और यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगी ऐप इन्फो की। आप लोगों को इस ऐप इन्फो की ऑप्शन पर जाना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर स्टोरेज एंड कैच की ऑप्शन मिलेगी या फिर आपके फ़ोन पर डायरेक्ट शो हो रहा होगा नीचे क्लियर डाटा की, तो आपको Chrome browser के जितने भी डाटा है उसे क्लियर कर देना है। तो यहाँ पर आप लोगों को स्टोरेज पर जाना है। अगर आपके फ़ोन पर वो क्लियर डाटा की ऑप्शन नहीं शो हो रहा है तो यहाँ पर आप लोगों को स्टोरेज पर जाना है। यहाँ पर क्लियर स्टोरेज की ऑप्शन मिल जाएगी। ये क्लियर डाटा भी है और स्टोरेज भी है, ठीक है। तो क्लियर स्टोरेज की ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोगों को Chrome browser के जितने भी डाटा है उसे क्लियर कर देना है। उसके बाद तो आपके हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी, कोई भी वेबसाइट से वो नोटिफिकेशन नहीं आएगी, वो वायरस वाली जो नोटिफिकेशन है वो परमानेंटली ऑफ हो जाएगी, ठीक है।